नमस्कार आप देख रहे हैं लाइव लगातार मैं हूँ आपके साथ रेखा मिश्रा ज्यारखन के युवा अक्सर ही अपनी मांगो को लेकर सडकों पर उतर कर आंदोलन करते रहे हैं और युवा अपनी मांगो को सरकार के सामने रखते रहे हैं एक बार फिर से ज्यारखन के युवा सिक्षा को लेकर आंदोलन करने जा रहे हैं हमारे साथ इस कारिक्रम में सफी इमाम जुड़ चुके हैं जिने आपने कई बार सड़कों पर उतर कर आंदोलन करते हुए देखा होगा चाहें वो 1932 खतियान को लेकर के सड़कों पर उत्रे हो या फिर JPSC के मुद्दे क सबसे पहले तो स्वागत है आपका हमारे कारिक्रम में हमारा सवाल यही है कि अक्सर आपने कई मुद्दों को लेकर के सड़कों पर उत्रा है और सरकार के खिलाफ अपनी आवाज को बुलंद किया है एक बार फिर से आप शिक्षा आंदोलन की बात कर रहे हैं और इसको ले सब्चनर की जडार की ज़रूरत है लेकिन मेरा मानना है कि जब तक शिख्षा चेतरमें करांति नहीं आएगा जागुटा नहीं आएगा और शिप्षा का आदोलन जब तक तक में अया तब तक हमारा आंदोलन पूरी दर से सफल नहीं होगा इसलिए भी जरूरी हो लोग सेवा अकादमी के द्वारा हम लोग ने एक नया रनिती बनाया है कि पूरे जारखन में अलग-अलग छेत्र में अलग-अलग प्रमंडल में जिला में कोचिंग संस्थान खुला जाएगा और मुक्त में फ्री में सिख्छा दी जाएगी क्योंकि गरीब बच्चे जो है सिख्छा तक पहुंच नहीं पाते हैं उन्हें सुविधाय नहीं मिल पाती है काफी कोचिंग संस्थान दिल्ली में राची में चल रहा है जब यसी जैसी की तैयारी कर रहे हैं वही बच्चे जिसके पास पैसे हैं और संसाधन है और जिसके पास नहीं है वहां तक कि यह ज सब्सक्राइब करने जा रहा है कि अगर आप फ्रीज्च्छा आंदोलन देने जा रहा है तो एसे में आफ फ्रीज्च्छा का अंदोलन अकेले तो देंगे नहीं इसकी पढ़ाई जो है वो कई मकसद ही है कि जारखन के युगाओं को ज्यादा से ज्यादा नोकरी मिले और उन्हें ज्यादा से ज्यादा सफलता मिले और उच्पद पर जा करके जारखन के उन्नती के लिए विकास के लिए वो सेवा दे सके इसमें मेरा प्रेशनल कहेंगे तो मैंने अपने जीवन के काफी कि महत्पुन समय इस पे लगाया है और हम नहीं चाहते हैं कि कोचिंग संस्थाम के आभाव से पैसे के आभाव से बच्चे जो मेरे साथ जो घटित हुआ घटना वो किसी के साथ घटे और लोग ज्यादा से ज्यादा सफल प्राप्त करें इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं औ किन-किन जगों पर आप लोग इसकी शुरुवात करने जा रहे हैं तो रहां जो तैयारी करने की जह तक बात है तो रेखा जी मैं बताना चाहता हूं कि यह अभी हम लोग स्पोज़ाद कर रहे हैं बोकारों से जिससे बगारों से लेकर पूरे जार्फन में भासरा बाद राची में दुंका में धनवाद में गिरडी हजारी बाग हल जगह में इसका ब्रांच खुला जाएगा और इसको फैलाने का काम क्या जाएगा जहां तक लिए और यह जो है ऑनलाइन भी होगा और ऑफलाइन भी होगा चलिए तो आपने हमारे साथ सफी इमाम को सुना जीनों ने सिक्षा अंदोलन को लेकर अपनी बात कही उन्होंने कहा है कि किसी भी काम की सुरुआत जो है 워 सिक्षा के बीजस्य हो सकती अगर इस इंसान को आगे बढ़ना है तो सिक्षा जो है उसमें महत्यकून भूमीी का निभाती है सिक्षा के माध्यां से लोग है वो अपने मुकाम को हासिल कर सकते हैं ऐसे में देखने वाली बात होगी कि आने वाले समय में सफी माम की ओर से शुरू किया गया यह आंदोलन कितना रंग लाता है तब तक के लिए आप देखते रहे लाइव लगाता नमस्कार